Hello everyone, welcome to Genius IAS. एक नए कंसेप्ट के साथ हम लोग फिर से हाजिर हैं आपके बीच में। आज का जो कंसेप्ट है उसमें हम पढ़ेंगे कोबवेब फिनोमिना। ये कोबवेब फिनोमिना क्या होता है और ये हम लोगों की जर्नल लाइफ से कैसे रिलेटेड है, ये हम लोगों की जर्नल लाइफ से रिलेटेड है, कैसे रिलेटेड है वो हम देखेंगे। सब्जेक्ट टर्म में अगर मैं बात करूं तो ये economics का कंसेप्ट है, economics का कंसेप्ट है और एग्जाम में इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उन क्वेश्चंस को ही हम कंसेप्ट की फॉर्म में पढ़ेंगे ताकि आपको ये भी समझ में आ जाए कि ये कोबवेब फिनोमिना क्या है, ठीक है, और किसने ये फिनोमिना दिया था और इसका हमारी लाइफ पे कैसे इफेक्ट होता है, वो सारा का सारा हम इस कंसेप्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं कोबवेब फिनोमिना। पहले समझ लेते हैं कि कोबवेब फिनोमिना है क्या। जर्नल एक मैंने आपको डायग्राम लिया, इससे आप समझ भी गए होंगे कि बहुत बार ऐसा होता है कि मार्केट में कुछ सर्टेन कमोडिटीज ऐसी होती हैं लाइक टोमेटो, ऑनियन, पोटैटो, इनके प्राइस जो है वो एकदम से शार्प राइज हो जाते हैं। जैसे tomato suppose twenty rupees K G या टेन रुपीज़ के जी मिल रहा है और सडनली एकदम से forty rupees, fifty rupees, eighty rupees K G मिलने लग जाता है, ठीक है। तो जो मिडिल क्लास पर्सन है या लोअर मिडिल क्लास पर्सन है या लोअर पर्सन है, उनके लिए इस चीज़ को अफोर्ड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि टोमेटो एक टोमेटो, ऑनियन, पोटैटो ऐसी चीज़ें हैं जो डेली किचन में यूज होती हैं। तो इन चीज़ों, इन कमोडिटीज़ के प्राइस में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होने की वजह से पर्सन्स के ऊपर काफ़ी इफेक्ट पड़ता है। तो वो प्राइस एकदम से क्यों बढ़ जाता है, क्या उसके डिफरेंट रीजंस हैं, उन रीजंस को स्टडी करके एक फिनोमिना निकाला गया जिस फिनोमिना को हम बोलते हैं कोबवेब फिनोमिना। तो वही कोबवेब फिनोमिना हम पढ़ने वाले हैं, जिसमें बेसिकली हम ये देखेंगे कि इन सर्टेन कमोडिटीज़ के राइज प्राइस एकदम से क्यों बढ़ जाते हैं, फिर घट जाते हैं, फिर बढ़ जाते हैं, फिर घट जाते हैं, फिर बढ़ जाते हैं, ठीक है। एक साइकिल की तरह चलता है ये कि प्राइस घटे फिर बढ़े फिर घटे फिर बढ़े, तो कंप्लीट एक साइकिल की तरह चलता है, ठीक है। कोबवेब फिनोमिना इसको इसलिए बोला गया है कि cobweb, cobweb like is like जो मकड़ी का जाला होता है कि उस जाले के अंदर एक बार कोई चीज़ फंस गई है तो उसका निकलना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे ही इन कमोडिटीज़ के साथ भी ऐसा ही है, ये कोबवेब फिनोमिना पे फंसे हुए हैं तो इनका निकल पाना वहां से मुश्किल है, इसलिए वो टर्म आई है कोबवेब फिनोमिना, ठीक है। उस कोबवेब फिनोमिना को समझने से पहले हम लोगों को economics का एक छोटा सा कंसेप्ट समझना पड़ेगा, डिमांड, सप्लाई और प्राइस का कंसेप्ट। पहले उस कंसेप्ट को समझते हैं और फिर इस फिनोमिना को समझेंगे। डिमांड, सप्लाई और प्राइस का एक सिंपल सा कंसेप्ट है economics में, which says कि अगर किसी चीज की सप्लाई ज्यादा है मार्केट में, ठीक है, let's suppose कोई चीज ऐसी है जो थोक के भाव में मिल रही है मार्केट में, बहुत ज्यादा मिल रही है, ठीक है, तो ऑब्वियस होता है उस चीज की डिमांड कम होती है। जो चीज बहुत फ्रिक्वेंटली बहुत इजीली मिल रही है उस चीज की नेचुरल डिमांड कम रहती है। डिमांड कम रहेगी तो उस चीज का प्राइस जो है वो कम रहेगा।
अब इसका रिवर्स देखते हैं। अगर किसी चीज की सप्लाई मार्केट में बहुत कम है, ठीक है, उस चीज की डिमांड हमेशा ज्यादा रहेगी। अब सप्लाई कम है और डिमांड ज्यादा है तो ऑब्वियस है उस चीज का प्राइस जो है वो ज्यादा रहेगा। ये सिंपल सा कंसेप्ट है economics का। मैं एक बार फिर से समझाता हूँ इस कंसेप्ट को। अगर किसी चीज की सप्लाई जो है, सप्लाई मार्केट में बहुत ज्यादा है, कोई चीज ऐसी है जो बहुत कॉमनली हर एक जगह पे मिल रही है, ठीक है, तो उस चीज की डिमांड हमेशा कम रहेगी। डिमांड क्यों कम रहेगी? क्योंकि वो चीज बहुत ज्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल है, और अगर कोई चीज ज्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल है तो उसका प्राइस नेचुरली कम रहेगा। दूसरी चीज, अगर चीज किसी चीज की सप्लाई मार्केट में कम है और सप्लाई कम है तो ऑब्वियस है उस चीज की डिमांड जो होगी वो बहुत ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि उसको खरीदने वाले ज्यादा होंगे और वो चीज मार्केट में अवेलेबल कम है। तो कम चीज है और खरीदने वाले ज्यादा हैं तो हमेशा उसका प्राइस ज्यादा रहेगा। एग्जाम्पल लेते हैं, जनरली हम लोग देखते हैं कि कई बार कोई मोबाइल फोन या कोई गाड़ी मार्केट में आती है और उस गाड़ी की बुकिंग के लिए लोग जाते हैं कि भाई ये गाड़ी मिल ही नहीं रही है या फोन जो है मार्केट में मिल ही नहीं रहा है इजीली, ठीक है, तो क्या होगा, उस फोन का या उस गाड़ी का डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा है और उस गाड़ी या फोन की सप्लाई मार्केट में कम है। सप्लाई कम होने की वजह से, डिमांड ज़्यादा होने की वजह से उस चीज़ का प्राइस बढ़ जाएगा, क्योंकि लोग उसको खरीदने के लिए तैयार बैठे हैं। तो कोई एक पर्सन पैसे देगा, दूसरा उससे ज़्यादा पैसे देगा, तीसरा उससे ज़्यादा पैसे देने की सोचेगा, ठीक है, तो उस चीज़ का प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। इसके रिवर्स में चलते हैं कि कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ईजिली अवेलेबल है जो मैंने समझाया, तो उसकी डिमांड भी कम होगी और वो प्राइस में भी ईजिली मिल जाएगी क्योंकि लोग खरीदने वाले कम है और वो चीज़ मार्केट में ज़्यादा अवेलेबल है। ये सिंपल सा कंसेप्ट हमने समझा सप्लाई, डिमांड और प्राइस का। अब इसी चीज़ का खेल है ये कोबवेब फिनोमिना जो हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो कोबवेब फिनोमिना को देखते हैं कि क्या है कोबवेब फिनोमिना। पहले तो ये देख लेते हैं कि ये आइडिया किसका था। ये आइडिया प्रपोज किया था एक हंगेरियन हंगेरियन इकोनॉमिस्ट है निकोलस काल्दोर। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो गया। निकोलस काल्दोर हंगेरियन इकोनॉमिस्ट है जिन्होंने ये आइडिया दिया था। हंगरी एक कंट्री है यूरोप में, ठीक है, तो उनका ये आइडिया था। तो ये आइडिया क्या था, बेसिकली फिनोमिना क्या था? Price of certain goods witness fluctuation. Fluctuation का मतलब है कभी प्राइस बहुत ज्यादा हो जाएगा, कभी प्राइस बहुत कम हो जाएगा। तो कुछ सर्टेन चीजें ऐसी हैं मार्केट में जिनका प्राइस बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता है and that are cyclic in nature, और वो प्राइस फ्लक्चुएशन जो है वो साइक्लिक है नेचर में, मतलब प्राइस कभी बहुत ज्यादा हो रहा है, प्राइस कभी कम हो रहा है। तो ये चीज उन्होंने स्टडी की, इसी को उन्होंने नाम दिया कोबवेब फिनोमिना का।
ये होता क्यों है? It happen due to faulty producer expectation. अब उन्होंने बताया कि ये ऐसा हो गया क्यों। ऐसा होता है जो प्रोड्यूस कर रहा है उस क्वांटिटी को, उस कमोडिटी को, सॉरी नॉट क्वांटिटी, उस कमोडिटी को जो पर्सन प्रोड्यूस कर रहा है उसकी कुछ ऐसी एक्सपेक्टेशन होती हैं जो मैच नहीं हो पाती। वो कौन सी एक्सपेक्टेशन होती है वो अभी हम देखेंगे, जो मैच नहीं हो पाती, जिसकी वजह से उस क्वांटिटी का प्राइस कभी बहुत ज़्यादा हो जाता है, कभी बहुत कम हो जाता है। Clear? Okay. The producer of agriculture goods, specially उन्होंने एग्जांपल लिया है इसमें कि एग्रीकल्चर गुड्स पे, जैसे हम लोगों ने अभी देखा जो भी पोटैटो है, टोमेटो है, ओनियन है, ये सब एग्रीकल्चर गुड्स हैं। For instance might decide to increase their output one year because their product commanded a very high price the previous year. अब इस लाइन का मतलब सिंपल सा ये है कि मतलब अगर किसी चीज़ की मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है और मार्केट में किसी चीज़ का अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, तो हम लोग भी ये सोचेंगे नेचुरल है कि हम उसी चीज़ को ग्रो करें। ठीक है, तो पूरा कंसेप्ट समझते हैं कि क्या है ये कंसेप्ट। क्या होता है जनरली, अगर किसी क्वांटिटी, किसी कमोडिटी का, किसी कमोडिटी का या किसी गुड का मार्केट में बहुत अच्छा प्राइस मिल रहा है, सपोज अभी जैसे एग्जांपल लेते हैं, फिलहाल ओनियन जो है, सॉरी टोमेटो जो है वो काफ़ी अच्छे प्राइस पे मिल रहा है, हाई प्राइस मिल रहा है, ठीक है, तो लोग क्या करेंगे, हाई प्रोडक्शन करेंगे। मतलब जिसको भी देखो वो ये सोचेगा कि मैं भी टोमेटो ग्रो करता हूँ, टोमेटो ग्रो करने से मैं मार्केट में उसको सेल करने जाऊंगा, सेल करने जाऊंगा तो उसका अच्छा खासा मुझे प्राइस मिलेगा। ठीक है, ये प्रोड्यूसर की एक्सपेक्टेशन है जिसके बारे में बात कर रहे थे कि प्रोड्यूस करने वाला ये सोच रहा है कि मैं अगर इस कमोडिटी को उगाऊंगा जो मार्केट में एक अच्छे खासे रेट पे मिल रही है, ठीक है, तो उस चीज़ से मुझे बहुत हाई प्राइस मिलेगा। इसको एक दूसरे एग्जाम्पल में भी समझ सकते हैं, जैसे हम लोग सभी लोग जानते हैं कि आईफोन होता है, एप्पल का आईफोन की मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है और उसका प्राइस बहुत ज़्यादा हाई रहता है। तो अगर ऐसा हो जाए कि बहुत सारे लोग एप्पल का मोबाइल फ़ोन बनाने लग जाएं और मार्केट में इतने मोबाइल फ़ोन आ जाएं बहुत ज़्यादा, जितनों की रिक्वायरमेंट नहीं उससे भी ज़्यादा आ जाए, तो क्या करेंगे, जो सेल करने वाले हैं उनको वो सस्ते भाव में सेल करने पड़ेंगे, अदरवाइज वो ऐसे ही पड़े रहेंगे अनयूज्ड, वो कहीं काम नहीं आ पाएंगे। तो ये सारा का सारा खेल जो है डिमांड एंड सप्लाई का है, जो कोबवेब फिनोमिना में जो ये प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं, ये सारा का सारा फिनोमिना जो है वो डिमांड एंड सप्लाई का फिनोमिना है। तो प्रोड्यूसर जो है, प्रोड्यूसर मतलब जो प्रोड्यूस कर रहा है, उसने सोचा कि प्राइस बहुत ज़्यादा है किसी कमोडिटी का बाजार में, तो मैं भी उसको ग्रो करता हूँ, मैं उसको सेल करने जाऊंगा तो मुझे भी उसका अच्छा खासा प्राइस मिलेगा, तो इसलिए उस कमोडिटी का ऑटोमेटिक प्रोडक्शन बढ़ जाता है मार्केट में। सब लोग यही सोचते हैं टोमेटो ही हम उगाएंगे और टोमेटो का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा मार्केट में। अब टोमेटो का प्रोडक्शन ज़्यादा हो गया, हाई प्रोडक्शन हो गया, तो उससे होगा क्या, मार्केट में टोमेटो की सप्लाई बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अब टमाटर ही टमाटर आएंगे, क्योंकि टमाटर के, टमाटर का प्राइस बढ़ रहा है, लोगों को ये चाहिए कि टमाटर सस्ते मिले, तो टमाटर, सभी टमाटर उगाएंगे और मार्केट में सेल करने के लिए चले जाएंगे। ठीक है, तो हाई प्रोडक्शन हाई सप्लाई हो जाएगी मार्केट में। अब मार्केट में बहुत ज़्यादा टोमेटो है, बहुत ज़्यादा टोमेटो है, हम हर जगह देख रहे हैं वहीं पे टोमेटो सेल हो रहे हैं, टोमेटो सेल हो रहे हैं, तो क्या होगा, ऑब्वियस है कि अब खरीदने वाले कम और बेचने वाले ज़्यादा हो गए। अब बेचने वाले ज़्यादा हो गए, खरीदने वाले कम हैं, तो कुछ ऐसे लोग हैं जिनका वेस्ट जाएगा वो। अब वेस्ट वो, वो लोग सोचेंगे कि वेस्ट ना जाए, इससे अच्छा है हम कि प्राइस को कम करके बेच लेते हैं इसको, कि हमने जो हम हमारे पास जो प्रोडक्ट है, जो टोमेटो है, वो वेस्ट ना जाए, लोग खरीदने वाले कम है और हमारे पास ज़्यादा है, तो हम उसको सस्ते भाव बेच देते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, हाई प्रोडक्शन हाई सप्लाई होने की वजह से उस चीज़ का प्राइस जो है वो फॉल डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो फॉल इन प्राइस हो गया, प्राइस नीचे गिर गया। अब प्राइस नीचे गिर गया तो क्या होगा, प्रोडक्शन नीचे गिर जाएगा। अब जो लोग टोमेटो ग्रो कर रहे थे उन लोगों को टोमेटो का प्राइस मिल ही नहीं रहा। हम लोग कई बार न्यूज़पेपर में देखते हैं, टीवी में देखते हैं कि लोग पूरा का पूरा टेम्पो, पूरा का पूरा ट्रक जो है टोमेटो का और ओनियंस का ऐसे ही सड़क पे डाल देते हैं। वो क्यों डालते हैं? क्योंकि उनको प्राइस नहीं मिल रहा। प्राइस क्यों नहीं मिल रहा, उसका रीजन हमने अभी ये देखा, ठीक है। तो लो प्राइस हो गया, ठीक है, लो प्राइस हो गया तो प्राइस अच्छा खासा नहीं मिल रहा, तो अगली बार से सबने किया कि हम टोमेटो नहीं उगाएंगे क्योंकि टोमेटो का प्राइस मिल ही नहीं रहा अच्छा। अब टोमेटो नहीं उगाएंगे तो प्रोडक्शन फिर से गिर गया उस चीज का, ठीक है। प्रोडक्शन गिर गया तो उसकी सप्लाई कम हो गई मार्केट में, प्रोडक्शन गिरा तो उस चीज की क्या हो गया, सप्लाई कम हो गई मार्केट में। अब वो चीज मार्केट में कम आ रही है, अब फिर से वही डिमांड एंड सप्लाई का खेल हो गया। कोई चीज की सप्लाई कम है मार्केट में, ऑब्वियस ही बात है, तो उसकी डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी तो क्या होगा, प्राइस बढ़ जाएगा, ठीक है। तो less supply rise in price, तो प्राइस राइज हो गया, सप्लाई कम हुई तो प्राइस फिर से राइज हो गया, प्राइस राइज हो गया तो फिर से लोग सोचेंगे कि अच्छा इस कमोडिटी का अच्छा खासा प्राइस है तो हम तो इसी को उगाएंगे अगली बार, तो वो फिर से टोमेटो उगाने लग गए। तो ये एक साइक्लिक प्रोसेस हो गई, ठीक है, ये एक साइकिल बन गया कंप्लीट, मतलब ये एक ऐसा मकड़ी का जाला बन गया जिसमें से निकल पाना मुश्किल है। अब ऐसा रातों रात नहीं होता है कि रातों रात लोगों ने टोमेटो उगा दिए और रातों रात उनको अच्छा प्राइस मिल गया, मिल रहा था, फिर अगली बार उनको अच्छा प्राइस नहीं मिला तो रातों रात। ये लॉन्ग ड्यूरेशन का फिनोमिना है, ये वन, वन टू ईयर्स में आता है, एक दो साल, दो तीन साल भी लग सकते हैं ऐसा फिनोमिना होने में। तो हम जनरली देखते हैं कि ये चीज़ें दो तीन साल में या तीन चार साल में ही आती हैं, मतलब एक एवरेज टाइम पीरियड लेती हैं दो तीन साल का ये चीज़ें होने में, कि दो तीन साल में ऐसा होगा कि टोमेटो के प्राइस बढ़ जाएंगे, फिर टोमेटो के प्राइस सही रहेंगे, नीचे तक फॉल डाउन होंगे, फिर एक टाइम ऐसा आएगा टोमेटो के प्राइस बहुत कम हो जाएंगे, फिर धीरे धीरे बढ़ने लग जाएंगे। ये बहुत सारी कमोडिटीज के साथ होता है, ठीक है। तो इसको जो हंगेरियन इकोनॉमिस्ट हैं निकोलस कोल्दोर, उन्होंने एक फिनोमिना बता दिया कि ये फिनोमिना को हम लोग कोबवेब फिनोमिना बोले, ठीक है। तो आप, आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गया होगा कि ये ऐसा क्यों हो रहा है कि सर्टेन कमोडिटीज के प्राइस कभी बढ़ जाते हैं और कभी घट जाते हैं। हालांकि इसके कुछ और रीजंस भी होते हैं, लाइक होर्डिंग, कई बार क्या होता है कि जब प्राइस जो है किसी कमोडिटीज का बढ़ रहा है तो उसके पीछे एक रीजन ये भी हो सकता है कि जो सप्लाई है मार्केट में उस चीज़ की वो कम है। लेकिन कम क्यों है? क्योंकि उसका प्रोडक्शन कम नहीं है, प्रोडक्शन तो उसका काफ़ी अच्छा हुआ है, लेकिन कुछ लोगों ने अपने प्रॉफिट के लिए बाजार में उस चीज़ की सप्लाई को रोक दिया, वो चीज़ बाजार में जा ही नहीं पाएगी। लेट्स सपोज कि मैं टोमेटो उगाता हूँ और मेरे पास बहुत सारे टोमेटो हैं, लेकिन मैं बाजार में बेचने ही नहीं जा रहा, मैं अपने घर पे रखा हुआ हूँ कि जब इनका प्राइस बढ़ेगा मैं तब इनको सेल करने जाऊंगा। तो होर्डिंग भी उसका एक रीजन हो जाता है कि होर्डिंग का मतलब उसका भंडारण कर लेना। तो कई बार पर्सन क्या होते हैं, किसी चीज़ का भंडारण कर लेते हैं। ये बड़े-बड़े जो रिटेलर्स होते हैं, बड़े-बड़े जो होलसेलर होते हैं, वो लोग करते हैं ऐसा कि उनके, उनको एक अच्छे खासे प्राइस मिले। क्या करेंगे वो किसानों से उनको सस्ते भाव में ले लेंगे, सस्ते भाव में लेके जिस चीज़ को वो होल्ड कर सकते हैं, जैसे ओनियन के साथ ऐसा होता है नेचुरली, तो ओनियन को वो होल्ड कर लेते हैं। होल्ड करेंगे तो वो चीज़ बाजार में जा ही नहीं पाएगी, बाजार में नहीं जाएगी, बाजार में कम जाएगी तो उसका प्राइस बढ़ेगा, और जैसे उसका प्राइस बढ़ेगा वैसे ही वो अपने होर्डिंग्स, जो अपने उन्होंने होर्डिंग है जो उन्होंने अपने भंडारण किए हुए थे, उनको वो खाली कर देते हैं। ठीक है, तो ये भी उसके पीछे एक रीजन हो जाता है कई बार। तो ये हमने एक रीजन समझा कि एक जो डेली यूज की कमोडिटीज हैं उनके प्राइस क्यों कई बार बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्यों घट जाते हैं। तो कोबवेब फिनोमिना एक रीजन है उसके पीछे, और होर्डिंग जो भंडारण है वो भी उसके पीछे एक रीजन हो सकता है। ठीक है, या फिर एक रीजन ये भी हो सकता है कि इन्वायरमेंट फैक्टर हो, कि किसी साल मतलब इन्वायरमेंट एडवर्स रहा हो। सपोज टोमेटो को प्रोड्यूस करने के लिए एक आइडियल इन्वायरमेंट चाहिए, ठीक है, उस वो आइडियल इन्वायरमेंट मिला ही ना हो, इन्वायरमेंटल चेंज भी उसका एक रीजन हो सकता है। ठीक है, कि इन्वायरमेंट चेंज हुआ था और फसल खराब हो गई। कई कई बार हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा फ्लड आ जाती है, ड्रोट सूखा पड़ जाता है, तो उसकी वजह से भी फसल खराब हो जाती है। तो वो भी एक रीजन हो सकता है कि उस किसी चीज़ की मार्केट में डिमांड थी लेकिन वो चीज़ उतनी आ ही नहीं पाई, मार्केट में नहीं आ पाई, तो उसकी वजह से उसका उसकी सप्लाई कम हो गई, सप्लाई कम हो गई तो डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी तो प्राइस बढ़ जाएगा। तो हमें सिंपल सा ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़ मार्केट में जो किसी उसका प्राइस जो होता है वो जनरली डिसाइड जो होता है डिमांड एंड सप्लाई के बेस पे होता है। हालांकि हमारे इंडिया में ऐसा प्रोविजन नहीं है। फॉरेन में अगर हम जाते हैं, जैसे यूएसए है, वहाँ पे ओपन मार्केट है। ओपन मार्केट का मतलब ही यही होता है कि चीज़ों की डिमांड और सप्लाई पे उनका प्राइस डिसाइड होता है कि उनकी क्या डिमांड है, क्या सप्लाई है, उसके बेस पे उनका प्राइस सेट होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में एक्चुअल में हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट डिसाइड करती है, जो है हम एक देखते हैं एमआरपी, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, कि कोई चीज़ मैक्सिमम कितने रुपए में बेची जा सकती है, तो उस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल है। हमारे यहाँ पे इस चीज़ पे भी गवर्नमेंट का कंट्रोल है कि कोई चीज़ कितनी उगाई जा, कोई चीज़ को हम कित, कितना उगाएं या फिर क्या उगाएं। अब आप कहोगे कितना उगाएं पे गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है, लेकिन अगर हम एक्चुअल में देखेंगे तो उस पर भी गवर्नमेंट का कंट्रोल है, क्योंकि हर एक पर्सन के पास कितनी लैंड होल्डिंग हो सकती है वो भी गवर्नमेंट के पास है, उसका भी कंट्रोल गवर्नमेंट के पास है कि एक पर्सन के पास मैक्सिमम इतनी लैंड होल्डिंग हो सकती है। हालांकि वो लॉज फॉलो नहीं होते, वो एक डिफरेंट चीज़ है, लेकिन कोई पर्सन क्या उगाएगा, उसको किस प्राइस पे बेचेगा, इस पे इंडियन गवर्नमेंट का पूरा कंट्रोल है। ऐसा नहीं है कि हम जो भी मर्जी चाहें वही चीज़ उगा लिया, ठीक है। हमें कुछ चीज़ें जो गवर्नमेंट बताती है कि आप ये ये उगा सकते हो, हम वो वो चीज़ें जो उगा सकते हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें विद लाइसेंस उगानी पड़ती हैं कि उसके लिए पहले गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ेगा। जैसे कल को अगर आपको अफीम की खेती करनी है, ठीक है, ओपियम ग्रो करना है, तो ऐसा नहीं कि आप अपनी मर्जी से ओपियम ग्रो कर दोगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको गवर्नमेंट से परमिशन चाहिए कि, कि मुझे ओपियम ग्रो करना है और इस पर्पज़ के लिए ग्रो करना है, ठीक है। तो ये सारा हमने इस लेक्चर में बस इतना ही रखेंगे। ये हमने कुछ कंसेप्ट समझे हैं डिमांड एंड सप्लाई के, और एक कोबवेब फिनोमिना है जो न्यूज में रहता है, अभी भी न्यूज में है, उसको हमें दे, हमने देखने की कोशिश की है। नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मिलेंगे एक नए कंसेप्ट के साथ, ठीक है। Till then bye, thank you.